नमस्कार नहीं welcome you all to StudyIQ। मैं हूं prashant dhawan. नाउ जैसे आप लोग जानते हैं कि ईरान ने एक बड़ा अटैक कर दिया है इसराइल पर ऑपरेशन ट्रू प्रॉमिस के अंडर। नाम भी देखो ऑपरेशन का चुन के रखा है, सच्चा वादा। जो वादा किया था कि इसराइल पे अटैक हम करेंगे, किया। चाहे यूएस, यूरोपियन यूनियन, जिसकी भी स्टेटमेंट आई, ये बात बोलनी पड़ेगी, ईरान ने जो बोला था वो किया। मगर देखो दुनिया के लिए ईरान जो कर रहा है ये सरदर्दी का कारण बन सकता है, एक्चुअली बन चुका है। इंडिया के पर्सपेक्टिव से अगर हम देखें ना, तो हमने पहली बात तो ये कही है कि ईरान का जो अटैक है इसराइल पर ये चिंताजनक है, हम चिंतित हैं क्योंकि रीजन में वॉर अगर फैल गई तो तेल के दाम आप इमेजिन नहीं कर सकते कहां जाकर पहुंच जाएंगे। घूम फिर के भारत को अपनी जेब से ही पैसा ज़्यादा खर्चना होगा, हमारे देश में पेट्रोल डीजल महंगा पड़ जाएगा। ना सिर्फ हमारे देश में, Pakistan, China, Japan, South Korea, पूरी दुनिया को ही इसकी मार झेलनी पड़ेगी। तो इंडिया तो यही कह रहा है कि बस एस्केलेशन मत करना। नाउ इस सब के बीच में ना इंडिया के सर पे एक और बहुत बड़ी प्रॉब्लम ये आ गई है कि ईरान ने एक शिप धर ली है। जी हाँ, यहाँ पे आप देख पाएंगे आर्टिकल, ईरान ने एक शिप धर ली है जो इसराइल से लिंक थी। ये कंप्लीटली इसराइल की शिप नहीं थी, मगर इसराइल से इसके लिंक थे और इसी बेसिस पर ईरान के रेवोल्यूशनरी गार्ड ने इस शिप को धर लिया और इस शिप में है सत्रह इंडियंस। अब आप सोच कर देखो, एक ऐसा सिनेरियो बना हुआ है जब ईरान पर कोई बड़ी बात नहीं है कि इसराइल जवाबी कार्रवाई करे। हमें सत्रह इंडियंस को जो आज के समय फंसे हुए हैं ईरान में शिप में, इनको भी निकालना है। कितनी ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड सिचुएशन है। और मैं आपको बताता हूं कि ये सब हुआ कहाँ पे है और इस शिप में और भी किन कंट्रीज के लोग हैं। ना यहाँ पे हो सकता है कि आप में से कई लोग एक सवाल पूछें कि देखिए हमारी भारतीय नौसेना के जो चीफ हैं, इन्होंने रिसेंटली ये कहा था कि इंडियन ओशन इसका नाम ही इंडिया पे रखा गया है, तो जो भी यहाँ पे होता है इसकी जिम्मेदारी हम पे आती है। तो जिस तरीके से सोमालिया के पायरेट से हमने यूरोप की शिप को बचाया, हमने इवन पाकिस्तान की शिप को बचा लिया, पाकिस्तानी जो सेलर्स थे उनको रिसेंटली हमने बचाया है और दुनिया भर के कई लोगों की हेल्प करी। फिर से ऐसा ही करते हैं, मार्कोस कमांडोज को भेज देते हैं, दो फ्रिगेट एक डिस्ट्रॉयर, क्या कोई दिक्कत नहीं है, इंडिया के जो, जो इंडिया के जो भी लोग हैं इनको हम वापस ले आएंगे। देखिए सिचुएशन इतनी सिंपल नहीं है। अगेन आपको नोट करना होगा, इससे पहले जो मार्कोस कमांडोज की मैंने वीडियो बनाई थी कि सोमालिया के पायरेट्स को बिल्कुल रफा दफा करके हमने बचा लिया लोगों को, वो सोमालिया के पायरेट्स थे। इस पर्टिकुलर केस में ईरान के रेवोल्यूशनरी गार्ड्स ने स्ट्रेट ऑफ हरमूज से गुजरती हुई एक शिप को धर लिया है। अब यहाँ पे आप कहेंगे मगर ईरान ने ऐसा क्यों किया है? ईरान और इसराइल ये दोनों देश पिछले मैं कहूँगा पाँच साल से दो हज़ार उन्नीस से लगातार एक दूसरे की कार्गो शिप्स को टारगेट कर रहे हैं, चाहे वो मेडिटेरेनियन सी हो, रेड सी हो या फिर स्ट्रेट ऑफ हरमूज हो, जहां भी जिस कंट्री को दूसरे की कार्गो शिप मिल जाती है उसे टारगेट किया जाता है। और अगर मैं न्यूट्रल होकर बात करूं तो यहाँ पे देखिए जिम्मेदारी आती है इसराइल की कि इसराइल ने यह सारा इशू शुरू किया था। 2019 से मुझे याद है ये न्यूज़ आनी शुरू हो गई थी कि ईरान के जो टैंकर शिप्स हैं इन्हें रेड सी में टारगेट किया जा रहा है। फिर अक्टूबर 11 2019 में तो क्या हुआ, एक ईरानियन टैंकर था सबीती के नाम से, इसे दो मिसाइल से हिट किया गया था और उस वक्त ईरान ने डायरेक्टली ब्लेम किया था इसराइल को और यूएसए को कि ईरान को हरास किया जा रहा है, ईरान जो भी ऑयल एक्सपोर्ट करने की कोशिश कर रहा है वो नहीं कर पा रहा। फिर उसके बाद आप देखोगे कॉन्स्टेंटली न्यूज सामने आती रही कि कई ईरानियन शिप्स पे साइबर अटैक्स होते हैं जिससे शिप का जो पूरा कंट्रोल सिस्टम है ये शटडाउन हो जाता है और ये प्रॉब्लम्स लगातार बढ़ती रही। और एक टाइम पे आके ईरान ने भी सिमिलर पॉलिसी अपना ली कि ठीक है अब कोई भी इनको कार्गो शिप दिख गई स्ट्रेट ऑफ हरमूज से निकलती हुई, आपको याद होगा मैंने इस टॉपिक पर एक वीडियो भी करी थी अपलोड कि ईरान स्ट्रेट ऑफ हरमूज को ब्लॉक कर सकता है, अभी तक किया नहीं है, मगर ईरान ने यह कहा है कि अगर इन पे इसराइल या फिर यूएस अटैक करता है तो ये स्ट्रेट ऑफ हरमूज को ब्लॉक कर देंगे। अभी ईरान ने ब्लॉक तो किया नहीं है, मगर अब ये क्या कर रहे हैं कि जो भी शिप जिसका कोई डिस्टेंट लिंक भी है इसराइल से उसको ये लोग धर लेते हैं। अब प्रॉब्लम देखो पूरी दुनिया के लिए ये है, ईरान ने तो अपनी पॉलिसी के हिसाब से इस शिप को धर लिया और इसकी जो वीडियो है ये भी काफ़ी वायरल हुई थी रिसेंटली। यहाँ पे आप देख पाएंगे बीबीसी का आर्टिकल, ईरान के जो सोल्जर्स हैं ये हेलीकॉप्टर से उतरे और इसराइल लिंक्ड जो ये शिप है इसको धर लिया। इधर आप देख पाएंगे ये यहाँ पे ये जो चॉपर है इसमें ईरान के रेवोल्यूशनरी गार्ड्स हैं, ये शिप है, इस तरीके से जो रेवोल्यूशनरी गार्ड्स हैं ये उतरे और ऑब्वियसली बंदूक की नोक पे पूरी जो शिप है इसको धर लिया। क्या ये सही है? नहीं, ये गलत है। जो ईरान यहाँ पर कर रहा है ये अलाउड नहीं है, this is very much wrong. और अगर हम बात करें कि कितने लोग इस शिप में हैं तो यहाँ पे आप देख पाओगे सत्रह तो इंडियन हैं, फिर फिलिपिनो लोग भी यहाँ पे आपको मिलेंगे। फिलीपींस आपको पता होगा एक आसियान देश है, पाकिस्तानी भी हैं यहाँ पर, रशियन लोग भी हैं इस शिप में, और एस्टोनिया, एस्टोनिया एक यूरोपियाई देश है जिसको आप मैप पे देख पाओगे, इस कंट्री के भी लोग आपको मिलेंगे इस शिप में। और इस शिप का नाम यहाँ पे आप देख पाएंगे एम एस सी एरीज। इस शिप को देखिए अब बचाना पूरी दुनिया की जिम्मेदारी बन गई है और यूएसए ने रिसेंटली ये कहा है इस शिप के बारे में। ये आपके सामने ट्वीट है व्हाइट हाउस की नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल की स्पोक्समैन की। ये यहाँ पर कह रही हैं कि जो ये शिप है ये वैसे पोर्टुगीज फ्लैग्ड है मगर इसराइल से इसका लिंक है जैसे मैंने आपको बताया, और वेरियस नेशनैलिटी के लोग इस शिप में हैं। आगे ये कहती हैं कि ईरान ने इंटरनेशनल लॉ तोड़कर, इन्होंने स्पेसिफिकली ये कहा है कि this is a blatant violation of international law. और यहाँ पे मैं कहूँगा ईरान ना पकड़ा जाता है, ये मतलब कह लो भावुक को करना, ये काफ़ी ऊटपटांग काम कर देते हैं। आई मीन इसराइल के केस में मैं ये कहूँगा जो भी इसराइल करता है ईरान की शिप्स के साथ, मैं कहीं से ये नहीं कह रहा कि इसराइल शैतानियाँ नहीं करता, मैं कहीं से ये नहीं कह रहा कि इसराइल ने गलत काम नहीं किए। लिस्ट आप देखोगे ना तो इसराइल ने भी ठीक ठाक ईरान को परेशान किया है, मगर इस तरीके से शिप को धर लेना, उस शिप में दुनिया भर की कंट्रीज के लोग हैं, इससे इमेज बहुत खराब होती है कंट्री की। ईरान को ये बात समझ नहीं आती। और अब आप देखो ओपनली यूएस यहाँ पर कह रहा है कि ये इंटरनेशनल लॉ का एक वायलेशन है और साथ ही साथ आपको पता होगा यूएस ऑलरेडी ईरान के रेवोल्यूशनरी गार्ड्स को एक आतंकवादी संगठन डिक्लेयर कर चुका है, तो यूएस के पर्सपेक्टिव से तो आतंकवादियों ने इस शिप को धर लिया है। नाउ इंडिया की भाषा यूएसए से काफी सॉफ्ट है। नंबर वन, हम लोग ईरान के रेवोल्यूशनरी गार्ड्स को एक आतंकवादी संगठन नहीं मानते। दूसरी बात, हम लोग ईरान के उतने अगेंस्ट बिल्कुल भी नहीं हैं जितना यूएस है। हमारे ईरान के साथ डिसेंट रिलेशंस हैं, इंटरेस्ट के रिलेशंस हैं, और इसलिए इंडिया ने ये कहा है कि देखिए हम बातचीत कर रहे हैं ईरान से, बातचीत से अगर मान लीजिए समाधान निकल जाता है तो बहुत अच्छी बात है, बट प्रॉब्लम देखो यही है, सिचुएशन दुनिया की नॉर्मल नहीं है। हम इस वक्त एक ऐसे टाइम में जी रहे हैं जब ईरान ने कई सालों में पहली बार, आई मीन ईरान और इसराइल की जो राइवलरी है पिछले 40 साल से बॉइलिंग पॉइंट पे है, अब ईरान ने खुलकर अटैक करना स्टार्ट कर दिया है इसराइल पर। इसराइल ने भी अपने रिस्पॉन्स में कह दिया है कि इवन दो यूएस ने इसराइल को यह कहा है कि वापस अटैक मत कर देना, बड़ी वॉर हो जाएगी मिडल ईस्ट में, मगर आप जानते हैं, मैं जानता हूं, इसराइल यूएसए की सुनने वाला बिल्कुल नहीं है, इसराइल डेफिनेटली रिटेलिएट करेगा। ऐसे सिनेरियो में एमएससी एरीज को वापस लाना, इंडियन सेलर्स को बचाना, ये ट्रिकी होगा। और मैं उम्मीद करता हूं कि ईरान की सरकार को सद्बुद्धि मिले, ये इसराइल के साथ बैठकर ये सारा इशू रिजॉल्व कर दे और इस तरीके से ये जो शिप पकड़ के बैठ गए हैं ये ना करे। इंटरनेशनली ईरान इससे और ज़्यादा आइसोलेट होगा। इंडिया में भी ईरान के लिए जो कंट्रीज काफ़ी हद तक न्यूट्रल भी हैं इस इशू को लेकर, वो भी एक बार को ईरान के अगेंस्ट बोलना स्टार्ट कर देंगी। तो अभी देखिए इस टॉपिक से रिलेटेड बहुत सी डेवलपमेंट्स आएंगी, कुछ मेजर अपडेट्स आती हैं तो मैं आपके लिए वीडियो ले आऊंगा। उम्मीद मेरी यही है, I am praying कि जो 17 इंडियंस हैं और बाकी जो लोग हैं जो इस वक्त फंसे हुए हैं ईरान में, ये सुरक्षित वापस आ जाएं और किसी को कोई हानि ना हो। और फाइनली आपसे मैं यहाँ पे एक सवाल ही पूछूंगा कि हाल ही में सागर कवच एक्सरसाइज ये काफ़ी न्यूज़ में है, ये कहाँ पे हुई है? बाय the way एक आपको हिंट दे देता हूँ, ये एक ऐसी जगह पे हुई है जो बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है आज के समय, बिकॉज ऑफ मालदीव्स। तो ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शंस, केरला, लक्षद्वीप, ओडिशा या फिर गुजरात। कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर, जो लोग सही आंसर देंगे उनकी कमेंट को मैं हार्ट दे दूंगा ताकि बाकी लोग समझ पाएं कि सही उत्तर क्या है। और फाइनली आप लोगों के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी, studyiq की यूपीएससी कोर्स की सेल चल रही है आज के समय। ये सेल 15 तारीख तक रहेगी। अगर आप एक कॉलेज स्टूडेंट हैं, आपके पास टाइम है एक दो साल का, आप प्रिपेयर करना चाहते हैं यूपीएससी एग्जाम के लिए ताकि एक प्रॉपर अटेम्प्ट आप दें, तो studyiq का कोर्स आपके लिए परफेक्ट है। कमेंट सेक्शन में जाइए, यहाँ पे आपको लिंक मिलेगा इस कोर्स का, इस लिंक पर करिए क्लिक और studyiq के प्लेटफॉर्म पे आप आ जाएंगे। अगर आप वैसे मोबाइल फोन पे हैं तो आप जो ऐप है ये भी कर सकते हैं डाउनलोड, और यहाँ पे आप देख पाओगे ये कोर्स आप परचेज कर सकते हैं। बट जो प्राइस यहाँ पर लिखा है पैंतीस हज़ार समथिंग, ये पे करने की जरूरत नहीं है। सिंपली यहाँ पर कोड यूज़ करिए PD10 और प्राइसेस गिरना स्टार्ट हो जाएंगे। देखिए वैसे आपको और भी कोड यहाँ पे दिख जाएंगे, जैसे लाइव इंडिया, इन कोड्स को आप लगाएंगे तो आपको मैक्सिमम डिस्काउंट नहीं मिलेगा, आपका डिस्काउंट काफ़ी कम होगा। PD10 will give you the maximum discount possible, तो ये डिस्काउंट यूज़ करिए। बाय द वे जो इसकी पेमेंट है आप नो कॉस्ट ईएमआई के जरिए भी कर सकते हैं। तो use the code PD10 and save money. इस कोर्स की वैलिडिटी 30 महीने की होगी, तो लंबे समय तक आप तैयारी करके प्रॉपरली एक अटेम्प्ट दे सकते हैं यूपीएससी एग्जाम का। सो इसी नोट के साथ यह है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as I always say, may the gods watch over you.